हमें प्री मार्केट की प्री ओपनिंग देखने को मिल रही है और प्री ओपनिंग की अगर बात करें तो निफ्टी में यहाँ पर छब्बीस हज़ार के आसपास हमें ओपनिंग देखने को मिल रही है और बैंक निफ्टी में अगर हम बात करें तो हमें चौवन हज़ार के लेवल पर प्री ओपनिंग मार्केट की दिख रही है। अब ऐसी कंडीशन में देखिए मार्केट फिर ट्रैप कर लेता है। ऐसी कंडीशन में क्या होता है, चौवन हज़ार से पैंतालीस पॉइंट ऊपर है और एक सौ पैंतीस जो कल हाई लगाया था उससे जो है लगभग डेढ़ सौ पॉइंट नीचे है। तो अब मार्केट के पास दोनों कंडीशन में स्टॉप लॉस अवेलेबल है, कॉल में भी है, पुट में भी है। अब मार्केट यहाँ से देखिए पहले मार्केट क्या करेगा, एक साइड के बायर या सेलर को क्लियर करेगा। तो आपको उसके बाद जैसे मान लो यहाँ से नीचे चलने लगे तो चौवन हज़ार के लेवल पर आकर रेजिस्टेंस लेकर अगर ऊपर चलेगा तो फिर हम कॉल साइड में जाएंगे, और अगर यहाँ से डायरेक्ट ऊपर चलने लगेगा तो फिर हम वेट करेंगे, प्राइस एक्शन बनने देंगे, तब उसके बाद ट्रेड करेंगे। तो यही जो है कन्फ्यूजन मार्केट देता है कभी-कभी। अब अगर हम निफ्टी की बात करें तो यहाँ पर छब्बीस हज़ार के लेवल से ऊपर है। तो अब देखिए छब्बीस हज़ार के लेवल पर कुछ लोगों ने छब्बीस हज़ार का सपोर्ट लेकर भी बाय किया होगा, तो पच्चीस नौ सौ अस्सी तक भी आ सकता है और यहाँ से डायरेक्ट ऊपर भी निकल सकता है। तो अब देखते हैं मार्केट को ओपन हो जाने देते हैं और फिर किस तरीके से मार्केट का प्राइस एक्शन बिहेव करता है। यहाँ पर अगर हम पच्चीस नौ सौ के आसपास मार्केट की ओपनिंग मिलती तो हम पक्का यहाँ पर डायरेक्टली सेल करने का प्लान करके जा रहे थे, क्योंकि यहाँ पर स्टॉप लॉस अवेलेबल थे। अब यहाँ से स्टॉप लॉस देखिए, इस बायर को जो पच्चीस नौ सौ के पास में बैठे हैं इनको डायरेक्टली छब्बीस हज़ार से टारगेट करना थोड़ा सा इम्पॉसिबल लगता है, क्योंकि यहाँ पर बड़ी बाइंग है और ये इसको डायरेक्टली टारगेट किया भी नहीं जा सकता। तो या तो प्राइस एक्शन बनाकर धीरे धीरे मार्केट नीचे आएगा या फिर डायरेक्टली ऊपर निकल जाएगा। तो अब देखते हैं प्राइस एक्शन किस तरीके का बनता है और हम उसी हिसाब से अपनी ट्रेड को जो है प्लान करेंगे। तो बैंक निफ्टी और निफ्टी दोनों ओपन हो गए हैं, दोनों में ही मार्केट बैंक निफ्टी में चौवन हज़ार अट्ठावन के ऊपर सस्टेन कर रहा है और नीचे जाने की कोशिश कर रहा है। ठीक वैसे ही निफ्टी में मार्केट छब्बीस हज़ार के ऊपर ओपन हुआ और एक रेड कैंडल बनाकर ये भी छब्बीस हज़ार को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है। तो अब देखिए हम ब्रेकआउट का वेट करेंगे। अगर हमें छब्बीस हज़ार का ब्रेकआउट मिल जाता है स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ तो फिर हम नीचे की तरफ ट्रेड बनाएंगे, अदरवाइज हम ऊपर की तरफ ट्रेड बनाने की कोशिश करेंगे। ठीक वैसे ही हम बैंक निफ्टी में प्लान करेंगे। तो बैंक निफ्टी में पहला कैंडल जो है वो कंफ्यूजिंग बना है, स्विंग बनने का वेट करेंगे और उसके बाद देखते हैं प्राइस एक्शन क्या बोलता है और उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर ट्रेड आज का लिया जाएगा।
तो बैंक निफ्टी में हम अपना सेटअप एक्टिवेट करने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत क्विक शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेड रहेगा। तो चलिए हम यहाँ पर चौवन हज़ार की कॉल को परचेज़ करने की कोशिश करेंगे और देखते हैं क्या रहता है। हालांकि निफ्टी को देखकर तो कॉन्फिडेंट कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, लेकिन फिर भी चलिए ट्रेड बना लेते हैं। वैसे ब्रेकआउट अगर हो जाए तो ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि ब्रेकआउट रिजेक्शन में भी कन्वर्ट हो सकता है। निफ्टी में देखिए हमें ब्रेकआउट देखने को मिल गया है, तो इसी बेसिस पर हम यहाँ पर ट्रेड बना लेते हैं। तो यहाँ पर हमें अच्छा खासा प्रॉफिट नज़र आ रहा है क्योंकि ब्रेकआउट हुआ है। अब देखते हैं हम अपने टारगेट तक पहुँच पाते हैं या नहीं। काफ़ी शानदार मूवमेंट हम कैप्चर कर पा रहे हैं इस टाइम कॉल साइड में। तो अब देखते हैं ये चौवन हज़ार दो सौ के लेवल तक अगर पहुंचेगा तो हमें एक बढ़िया सा प्रॉफिट बुक करने को मिलेगा। हालांकि ठीक ठाक प्रॉफिट हम प्रॉफिट में इस टाइम हैं। तो प्रॉफिट थोड़ा सा कम हो जाता है, कभी प्रॉफिट बढ़ जाता है, ये मार्केट की टेंडेंसी रहती है। एक और ब्रेकआउट की हम वेट कर रहे हैं, थोड़ा सा प्रॉफिट लेकर मार्केट से निकलेंगे। तो चलिए हम बुक कर लेते हैं, वेट करेंगे, कैंडल हमारे फेवर में बन रहा है। चौवन दो सौ के लेवल तक हम इसको कैप्चर करने की कोशिश करेंगे। तो टेन परसेंट का प्रॉफिट हमने बना लिया है, हम एग्जिट कर लेते हैं अपनी पोजीशन से। वैसे तो मार्केट में अच्छा मूवमेंट आया हुआ है, लेकिन हम यहाँ से एग्जिट कर लेते हैं। तो हमने अपनी पोजीशन से एग्जिट कर दिया है।
काफ़ी बढ़िया टेन परसेंट का मूवमेंट। और देखिए एक्सपायरी में बस इतने ऐसे ही मूवमेंट का हम कैप्चर कर सकते हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पर भी मार्केट में थोड़ा रिजेक्शन आ रहा है। अगर अगर अभी मार्केट को ऊपर जाना होगा तो वो कब यहाँ पर कम से कम कुछ टाइम तो बिताएगा, क्योंकि जब ही एसएल ऊपर क्रिएट होंगे और मार्केट ऊपर को चलना शुरू करेगा। ठीक वैसे ही हमें बैंक निफ्टी में भी देखने को मिल रहा है, मार्केट ऊपर जाएगा तो उसे यहाँ से इस जो चौवन दो सौ का लेवल है उसको क्लियर करना पड़ेगा, तभी मार्केट ऊपर की तरफ चल सकता है। फिलहाल हम ज़्यादा मंथली एक्सपायरी होने की वजह से, क्योंकि स्टॉक में मंथली एक्सपायरी रहती है, फ्यूचर और ऑप्शन के कॉन्टैक्ट जो है वो सेटल होते हैं। आज छब्बीस सितंबर है तो उस वजह से ज़्यादा हम यहाँ पर वेट नहीं कर सकते। फिलहाल ट्रेड को यहीं पर कैप्चर करते तो ये था लाइव, आप इसको देखकर काफ़ी कुछ सीख सकते हैं। फिलहाल बैंक निफ्टी भी चौवन हज़ार चौवन हज़ार दो सौ के बीच में ही आज की ट्रेड को बस यहीं पर हम यहीं पर क्लोज करते हैं। फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग Asset Guuide.